नमस्कार आप सभी को। आज का हमारा ट्रेनिंग टॉपिक है OKR, objectives and key results. आइए समझते हैं क्या है OKRs, objectives and key results. ये उस चिड़िया का नाम है जिस चिड़िया के पीछे हम सभी और आप लोगों के मैनेजर्स भागते रहते हैं हर हफ्ते। हम इस चिड़िया को पकड़ने के लिए हमेशा कोशिश करते रहते हैं। तो आइए समझते हैं कि ये OKR, objectives and key results होते क्या हैं और इनका क्या महत्व है हमारे पूरे बिजनेस को और तरीके से चलाने में। हर एक अच्छी कंपनी कोई ना कोई सिस्टम फॉलो करती है जिससे कि वो सही चीजों पे फोकस कर पाएँ, सही चीजों पे ध्यान दे पाएँ कि क्या वो चीजें हैं जो धंधे को बढ़ाने में, बिजनेस को बढ़ाने में मदद करेंगी। और ध्यान रखें कि what gets measured gets done, मतलब जिस भी चीज का हम तोल मोल कर लेंगे, हम तोल लेंगे, उसे नाप लेंगे, वो चीज हो जाएगी। मान लीजिए मैं आज 100 किलो का हूँ, मैंने अपना वजन नापा और मुझे बड़ा, अरे यार मैं 100 किलो का हूँ, तो भाई अपने को तो ना 15 किलो वजन कम करना है, और मैं उसके पीछे लग गया। तो क्या हुआ, मैंने अपने वजन को तोला और जैसे ही तोला मुझे ज्यादा लगा, मैं उसके पीछे पड़ गया कम करने के लिए। तो what gets, gets measured gets done, जिस भी चीज का नाप तोल हो जाता है वो चीज हो जाती है। तो एक अच्छे बिजनेस को चलाने के लिए जहाँ हमें कुछ अहम चीजों पे फोकस करना होता है, वहीं उन्हें नापना तोलना भी होता है। तो बहुत सारी कंपनीज अलग-अलग सिस्टम्स यूज करती हैं। कहीं, कई जगह आपको बैलेंस स्कोर कार्ड यूज करने को मिलेगा, कहीं जगह KPI या KRAs use करने को मिलेंगे जो होते हैं key performance indicators and key result areas. हम as a company, KCCO group, हमारे सभी ब्रांड्स, हमारे सारे मैनेजर्स, uh, सारे लीडर्स OKRs use करते हैं, objectives and key results. OKR को अगर जाने तो OKR में बेसिकली हम अपने गोल्स सेट करते हैं जो कि ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो कि मान लीजिए रेवेन्यू बढ़ाना है, मतलब पैसे लाने हैं ज़्यादा, प्रॉफिट बढ़ाना है, गेस्ट का बहुत ध्यान रखना है, अपने टीम मेंबर्स का ध्यान रखना है, अपने धंधे को आगे बढ़ाना है, वगैरह वगैरह। तो ये हो गए हमारे बड़े-बड़े और goals, objectives, revenue, profit, team, guest, total quality management वगैरह वगैरह। तो ये हमारे हो गए फोकस एरियाज जो हमारे गोल्स हैं। और हर एक ऑब्जेक्टिव या गोल के नीचे 4 से 5 वो चीजें की रिजल्ट्स जो हम करेंगे जिससे कि हम उस गोल को पा पाएँगे। तो सबसे ऊपर आ गए ऑब्जेक्टिव्स या गोल्स, और उस हर एक गोल को पाने के लिए की रिजल्ट्स, चार से पाँच ऐसी चीजें जो हम करेंगे जिनसे कि हम उस ऑब्जेक्टिव या गोल को पा पाएँगे। तो ये होता है ऑब्जेक्टिव्स एंड की रिजल्ट्स। आइए उदाहरण से समझते हैं। तो मानिए हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमें अपने टीम को बहुत खुश रखना है और अपनी टीम को आगे बढ़ाना है। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव या गोल हो गया। तो अब एक मैनेजर या फिर एक ओनर या फिर एक लीडर या एक सीनियर मैनेजर कैसे इंश्योर करेगा, कैसे मेक श्योर करेगा कि हमारी जो हमने ऑब्जेक्टिव गोल बनाया है टीम को आगे बढ़ाने का, खुश रखने का, वो पूरा हो रहा है। तो उसके नीचे वो चार से पाँच की रिजल्ट डालते हैं कि साहब टीम को आगे बढ़ाने और खुश रखने के लिए पहली चीज जो मैं करूँगा, मैं हर दिन ट्रेनिंग करूँगा। तो हफ्ते में सात दिन होते हैं, महीने में तीस दिन होते हैं, मैं हर एक दिन ट्रेनिंग करूँगा। तो इससे मेरी टीम सीखेगी और आगे बढ़ेगी। पहला की रिजल्ट। ध्यान दीजिए, की रिजल्ट में नापतोल होना चाहिए। की रिजल्ट वो होना चाहिए जिसमें नापतोल हो सके। मैं अपने टीम मेंबर्स के लिए रोज ट्रेनिंग करूँगा, तो जो ये रोज है ये है आपका नापतोल, ठीक है, दैट्स फर्स्ट की रिजल्ट। दूसरा की रिजल्ट, हम महीने में एक बार टीम बिल्डिंग करेंगे, जहाँ हम सब साथ बैठेंगे, कुछ गेम्स खेलेंगे, कुछ खाएँगे पिएंगे और बातें करेंगे। That's a second key result, महीने में एक बार टीम बिल्डिंग, ठीक है जी, नापतोल यहाँ भी चल रहा है। तीसरी चीज, हम एक क्रिकेट मैच का आयोजन करेंगे और महीने में हम दो वीकेंड्स को क्रिकेट मैच खेलेंगे। हम महीने में दो क्रिकेट मैचेस का अरेंजमेंट करेंगे और हम मिलकर एज अ टीम दो बार वो खेलेंगे। ये तीसरा की रिजल्ट, इसमें भी नापतोल है, ठीक है जी। चौथी चीज, हम एक घंटे की एक ट्रेनिंग हर हफ्ते करेंगे जिसमें हम कुछ नया अपनी टीम को सिखा सकें और ज्यादा सिखा सकें, ठीक है जी। तो पहले था डेली ट्रेनिंग या डेली ब्रीफिंग, फिर आया हफ-, आपका टीम बिल्डिंग, फिर आया आपका क्रिकेट मैच और फिर आया आपका हफ्ते में एक अच्छी घंटे भर की बड़ी ट्रेनिंग। तो और पांचवा की रिजल्ट हो सकता है कि हम महीने में एक बार अपनी मंथली टाउन हॉल मीटिंग करेंगे, जहाँ फिर से हम सारी टीम साथ आएगी, हम अपने रेवेन्यू फिगर्स देखेंगे, हम अपनी फूड कॉस्ट देखेंगे, हम अपने, अ, best employee of the month देखेंगे, हम, अ, कुछ खाएँगे, नाश्ता करेंगे, चाय पिएंगे, एंजॉय करेंगे। तो आइए इसको फिर से पूरा समेट के समझते हैं।
Objectives and key results. Objective या गोल हो गया आपका टीम को खुश रखना और आगे बढ़ाना, और उसके नीचे के की रिजल्ट्स, जो कि हर एक की रिजल्ट नाप तोल होना चाहिए। की रिजल्ट ये नहीं होना चाहिए मैं अपने स्टाफ को खुश रखूंगा, that's not a key result. Key result होता है मैं अपने स्टाफ को खुश रखूंगा महीने में एक बार टीम बिल्डिंग करके और साथ में खाना खा के, तो नाप तोल होना चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव है स्टाफ को खुश रखना और आगे बढ़ाना, उसके नीचे की रिजल्ट्स हैं one team building, daily briefing और डेली ट्रेनिंग, हफ्ते में एक बार एक घंटे की बड़ी ट्रेनिंग, आपका टाउन हॉल मीटिंग और क्रिकेट मैच महीने में दो बार। तो ये हो गए आपके key results. So objectives and key results का सबसे मजेदार पार्ट पता है क्या होता है कि हर एक हफ्ता खत्म होने के बाद सोमवार, मंगलवार, बुधवार को किसी भी एक दिन आपके मैनेजर्स एक एक्सेल शीट पे खोलते हैं जहां पे उनके सारे ऑब्जेक्टिव्स एंड की रिजल्ट्स होते हैं और वो खुद अपने आप को असेस करते हैं, मतलब खुद अपने आप को नंबर देते हैं कि अच्छा भाई पिछले हफ्ते मैंने ना टीम बिल्डिंग करवा ली थी, पिछले हफ्ते सात दिन में से मैं चार दिन ही ट्रेनिंग कर पाया, मेरे को और बेहतर करना है, मुझे सात के सात दिन ट्रेनिंग करनी है, वगैरह वगैरह। तो वो खुद अपने आप को मार्क करते हैं कि जी मैं हरे में हूँ, मतलब सब कर करके बैठा हूँ, मैं पीले में हूँ, मतलब कुछ किया कुछ नहीं किया, या मैं लाल में हूँ कि मैंने ढंग से कुछ किया ही नहीं, ठीक है जी, अपनी टीम से नहीं कराया। तो जो सेल्फ असेसमेंट होता है, अपने आप को खुद नंबर देना, बड़ी पावरफुल चीज है, बड़ी ताकतवर चीज है ये। So objectives and key results is a tool जिससे कि हम सभी लोग अपने धंधे पे फोकस्ड रहते हैं, हमें पता है कि हम हमें किन किन चीजों पे काम करना है। और जैसा बोला था पहले, what gets measured gets done, जिस चीज का नापतोल हो जाता है वो पूरी हो जाती है। तो पूरी टीम को अलाइन रखने में, पूरी टीम को फोकस रखने में OKRs, objectives and key results is a great thing. याद रखें कि OKRs ऐसा सिस्टम है जो कि दुनिया की बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज इस्तेमाल करती हैं, जैसे गूगल, इंट्यूट, इंटेल और बहुत सारी ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं दुनिया भर में जो OKRs, objectives and key results का इस्तेमाल करती हैं। सो, uh, हम लोग we are very proud, हम लोग uh, बहुत गर्व के साथ कह सकते हैं कि हम बहुत ही अच्छा सिस्टम यूज करते हैं OKRs, objectives and key results का, अपनी टीम को फोकस रखने का, अपने आप को आगे बढ़ाने का, और OKRs को सभी फॉलो करते रहें। Thank you so much for your support. Bye bye.